कोवीड अपडेट की आपको बता दे कि पिछले 24 गंटे में जमुकश्मीर में कोरोना वाइरस के 165 केसिस रिकॉर्ड किये गए हैं जिसमें से कश्मीर ड्विजन के अगर बात करते हैं तो आपको बता दे कि कश्मीर ड्विजन से 156 केसिस सामने आए हैं और इसी के साथ जो है वो रिकॉर्ड किये गए हैं इसी के साथ जमु ड्विजन के अगर बात करते हैं तो जमु ड्विजन से 5 जिले ऐसे रहे हैं जहां पर कोई भी केस जो है वो सामने नहीं आया है और इसी के साथ कश्मीर ड्विजन से केवल एक ही जिला ऐसा है जहां पर कोई भी केस ज किए बच्चों को की ये बताया जा रहा है कि चात्र जिन बच्चों का पाया है और इन बच्चों को जब हमें से और इसे के साथ आइस्यन में रखा और पूरी इनकी जो एक तरहां से इन पर नजर जो है वो भी रखी जा रही है और साथ जहां पर जिलों की अगर बात करें जम किश्मीर के कि कौन-कौन से जिले में कितने केस जो हैं वो पाए गए हैं उसका भी आंकड़ आपको बता देते हैं तो जहां पर जम्मू जिले की हैं तो आपको बता दे कि जम्मू जिले से चार कोविड-19 के पॉजिटिव केसिस पिश्री 24 गंटे में पाए गए हैं डोडा से दो कट हुआ से एक वही पुंच से एक और रियासी से भी एक केस जो है वो सामने आया है इसी के साथ उधंपूर, राजोरी, सांबा, इवामा से तीन, कुपवाडा से तीन, अनंतनाग से एक, बांदीपूरा से तेरा, गांदरबल से तेरा और कुलगाम से एक केस जो है वो सामने आया है और शोपियां ऐसा जिला रहा है जहां से कोई भी करोना वायरिस का केस जो है वो सामने नहीं आया है तो यानि कि आप द 65 पहुँच गया है इसी के साथ कश्मीर डिविजन के अगर बात करें तो कश्मीर डिविजन में सबसे ज reconciliation सामने आ रहे हैं जहांपर देर सुझ से पार पिछले टो तीन दिन से अंक्रा बना हुआ है इसी के साथ हैं लेकिन एहां पर लोगों को समझने करते हैं तो आपको बता दें कि पछले 24 गंटे में 103 पेशिंज जो हैं वो कवर हो चुके हैं जसमें से 5 जो हैं जमूर दुविजिन से थे और 98 जो हैं वो क्श्मीर डुविजिन से हैं और इसी के साथ जहां पर म्युकों और माइकासिस के के सिसके अगर बात करें तो बात करें तो आपको बता दें कि 44,000 से ज्यादा लोगों ने पिछले 24 घंटे में कोवीट टेस्टिंग जो है वो भी करवाई है इसे के साथ अब नंबर ऑफ एक्टिव केसिस के अगर बात करें तो आपको बता दें कि जमकश्मीर यूटी में अब 1193 केसिस जो है वो एक्टि लाने वाला है और इसी के साथ जहां पर आमजंता की बात करते हैं तो आमजंता को समझने की जुरूरत है जहां पर फेस्टिवल सीजन जो है वो चल रहे थे मार्केट्स में हमने देखा कि किस तरह की भीर जो है वो लगी थी और इस बीच आमजंता ने जिस तरह की करोना की जो एसोपीज हैं जो उसकी गाइलेंसे उसकी धजियां जिस तरह से उड़ाई हैं उसका परिणाम जो है वो अब देखने को मिल रहा है और इसी के साथ जहांपर श्रीनगर के आपको बाते हैं कि जहांपर श्रीनगर में लगातार आंक्रे जो हैं वो सबसे जादा पाये जा और इसी के साथ प्रिशासन की जहांपर बात करते हैं तो प्रिशासन ये भी लोगों को अलर्ट कर रहा है कि अगर आने वाले समय में इसी तरह से करोना के केसिस बढ़ते रहते हैं तो कुछ इलाकों में लॉगडाउन जो है वो एक बार फिर लगाया जा सकता है तो यानि क कि अगर जिस तरह से वेपार भी पर आया है लोगों की जिंदगी जो है वो भी एक तरह से सही रास्ते पर पहुंची है इस बीच जिस तरह से करोना का आंक्रा जो है वो लगातार बढ़ रहा है इस बीच लोगों को समझने की जुरत है कि उन्हें सतर्क होना होगा और जित तरहां से जो है उस पर एफेक्ट करता है वो भी लोगों को काफी एक तरहां से चिंता जनक जो है वो स्थिती पैदा कर देता है यहां पर अब लोगों को समझने की जुरूरत है और साथ इसाथ प्रिशासन ने भी जिसतना के कदम उठाए हैं उस पर और कड़े कदम जो है उ जड़ा जो जड़ा इसमोगों ।क करता है दूरूर करता है वोगों आपको जो ने एक द्सके का कारऊ में ह।